Hello dear students, the Mission Development Academy में आप सभी लोगों का स्वागत है। आज हम बात करेंगे चैप्टर नंबर 4, जिसके अंदर आप simple equations related complete concept को समझने वाले हैं। तो जिन टॉपिक्स को हम सिंपल इक्वेशन के अंदर कवर करेंगे उन टॉपिक्स को सबसे पहले हम देख लेते हैं। सबसे पहले इंट्रोडक्शन के बारे में बात करेंगे, इसके साथ साथ कुछ किस तरीके से गेम्स के ऊपर simple equations होते हैं, कैसे सिंपल इक्वेशन को सेट किया जाता है उसके बारे में भी जानेंगे। इसके अलावा हम जो भी चीज़ें हमने इक्वेशन रिलेटेड सीखी उसको हम सेट करेंगे, सीखेंगे, समझेंगे और उसको जानेंगे कि हमने क्या सीखा, उसका रिव्यू करेंगे। इक्वेशन क्या है ये समझेंगे और इसके साथ साथ कैसे सॉल्व किया जाता है, वो अप्रोच क्या होती है, कैसे और इक्वेशंस को सॉल्व करते हैं उसको हम जानेंगे। कुछ और इक्वेशंस के बारे में भी बात करेंगे और सॉल्यूशन के बारे में बात करेंगे, इक्वेशन के किस तरीके से किया जाता है, अप्रोच क्या होती है, और एप्लीकेशन के बारे में हम समझेंगे कि प्रैक्टिकल लाइफ में सिंपल इक्वेशन का या फिर प्रैक्टिकल सिचुएशन किस तरीके से होते हैं, उसको कैसे हम यूज करते हैं। सबसे पहली चीज आपके माइंड में आनी चाहिए कि इक्वेशन का मतलब क्या होता है। इक्वेशन होती है कुछ इस तरीके की, यानी कि अगर हम कोई भी इक्वेशन को ले लें, फॉर एग्जाम्पल अगर मैंने एक इक्वेशन ली है 5x + 7 = 2 ले लूँ या √2 ले लूँ, what ever जो भी ले लूँ, या 8 ले लिया मैंने, तो ये जो 5 दिख रहा है ये कॉफिशिएंट होता है, ग्रीन कलर में आप देख पा रहे होंगे। ये जो x होता है ये वेरिएबल होता है, और ये जो 7 है जिसके साथ कोई वेरिएबल नहीं है, यानी कि ये कांस्टेंट है, ये भी कांस्टेंट है। यानी कि ऐसा एक्सप्रेशन जिसमें कॉफिशिएंट हो, वेरिएबल हो, कांस्टेंट हो। अब बहुत सारे बच्चों को नहीं पता होता है कि कांस्टेंट क्या होता है, वेरिएबल क्या होते हैं, कॉफिशिएंट क्या होता है। देखिए कांस्टेंट नाम से ही पता चल रहा है, जिसको चेंज नहीं कर सकते वो कांस्टेंट वैल्यू है, यानी कि 7 है तो 7 ही रहने वाला। अब यहाँ पे नाम से ही पता चल रहा है वेरिएबल। वेरिएबल का मतलब what, very, यानी कि जिसकी वैल्यू वेरी करती है, जिसके बारे में हमें कुछ आइडिया नहीं होता, जैसे x y z p q r, ये सब वेरिएबल कहलाते हैं। कॉफिशिएंट किसका होता है, ये x का कॉफिशिएंट कहलाएगा 5, यानी 5 के साथ है। ये सब टर्म्स कहलाएंगे, 5x, ये 7 अलग टर्म है, √2 एक अलग टर्म है। इन सबसे मिलकर के जो एक्सप्रेशन बनता है उसको तो हम इक्वेशन कहते हैं। अब देखिए कुछ चीजें जिसके बारे में आपको समझना होगा, जानना भी होगा कि माइंड गेम किस तरीके से होता है। देखिए अगर माइंड गेम के बारे में अगर मैं बात करूं तो बहुत सिंपल होता है। माइंड गेम किसी भी इक्वेशन के अगर आप कॉन्सेप्ट को समझना चाहते हैं तो माइंड गेम का मतलब क्या होता है, माइंड गेम को समझने के लिए आपको कुछ चीजें समझनी होगी। जैसे मान लीजिए कि किसी इक्वेशन में आपसे पूछा गया है कि आपको ये बताना है कि इक्वेशन में कोई ऐसी चीज कोई ऐसी चीज जैसे किसी इक्वेशन में हम मान लेते हैं कि आपसे पूछा गया कि जो x है ना वो x y का 3 टाइम है या 7 का 3 टाइम है, तो 7 का 3 टाइम यानी कि 7 इंटू 3, ये x 7 into 3 के बराबर है। तो ये इस तरीके से आपको रीडिंग गेम समझना होगा। किसी भी इक्वेशन को सॉल्व करने से पहले उसको आपको रीड करना होगा। जैसे कि y subtracted 2, तो y में से 2 को सब्ट्रैक्ट करेंगे, it gives 7, तो ये y minus 2 equal to 7 होगा। इस तरीके से इक्वेशन का एक इक्वेशन को सेट किया जाता है। देखिए हमने क्या सीखा, हमने ये सीखा कि अगर जैसे मान लीजिए कोई सा भी इक्वेशन, जैसे मान लीजिए कि आपको बोल दिया जाए कि इसको स्टेटमेंट में लिखना है, जैसे लिखा हुआ x plus 7 equal to 14, तो आप कह सकते हो 7 एंड x gives 14, यानी कि हम क्या कर रहे हैं, सेटिंग अप कर रहे हैं, पूरे के पूरे इक्वेशन का सेटअप कर रहे हैं हम। अब दिक्कत ये होती है बहुत से लोगों को पता नहीं होता इक्वेशन क्या है। देखिए इक्वेशन के बारे में मैंने आपको बताया कि equation is a combination of variables and constant value का जो एक्सप्रेशन होता है वो आपका क्या कहलाता है, इक्वेशन कहलाता है। वो कुछ भी हो सकता है। तो इस तरीके से एक सिंपल इक्वेशन बनता है। अब इसको सॉल्व कैसे करना, अलग अलग अप्रोच होती है लोगों को सॉल्व करने की। जैसे मान लीजिए मैंने लिखा x minus 2 equal to 5 लिखा हुआ है, तो दोनों ही तरफ में अगर मैं 2 को ऐड कर दूं, x minus 2, यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ 2 को ऐड कर रहा हूँ, यहाँ भी मैं 2 को ऐड कर रहा हूँ, तो अब हो क्या रहा है कि ये 2 से ये 2 तो कैंसिल आउट हो जाएगा, तो x equal to क्या होगा 5 प्लस 2 7। इस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हैं। कुछ और इक्वेशंस लेते हैं और उसको भी हम सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। जैसे कि ये लिखा हुआ है 9x plus 3 equal to 15 या 18, कुछ भी जो आप लेना चाहते हो। तो अब क्या होगा कि 9x लिखा हुआ है, तो मैं चाहूँ तो दोनों ही तरफ -3 ऐड कर दूं, तो +3 है, यहाँ पे -3 ऐड कर दिया मैंने, और इक्वल टू 18 माइनस 3, तो ये तो कैंसिल आउट हो गया। सो 9x equal to क्या हो गया, 15 हो गया। अब ये 15 है तो मुझे क्या करना होगा, 9 का डिवाइड करना होगा, तो यहाँ भी 9 का डिवाइड कर दिया मैंने, यहाँ भी 9 का डिवाइड कर दिया, तो ये 9 से 9 तो क्या हो गया, कैंसिल आउट हो गया, तो आंसर क्या हो जाएगा 15/9। अब इस इक्वेशन को जैसे सॉल्व करना है तो यहाँ पे 15/9 लिखा हुआ है, तो 15/9 ये तो आंसर हो गया, आप सिंपल तरीके से भी सॉल्व कर सकते हो। अब यहाँ पे लिखा हुआ है माइनस प्लस का 3 लिखा हुआ है, राइट। अब इक्वेशन क्या है, 9x plus 3 equal to 18, right. So 9x plus 3 equal to 18 दिया हुआ है, तो यहाँ पे जो -3 आपको दिख रहा है इसको डायरेक्टली आप ट्रांसफर कर सकते हो राइट हैंड साइड में, तो 9x equal to हो जाएगा 18 minus 3, so 9x equal to 15, so x की वैल्यू क्या हो जाएगी 15/9। तो इस तरीके से आप इक्वेशन को अलग अलग फॉर्मेट में अलग अलग तरीके से सॉल्व कर सकते हो, चाहे वो सिंपल इक्वेशन हो, अलग अलग तरीके से सॉल्व होते हैं। आगे आने वाले एक्सरसाइज के अंदर हम क्वेश्चन को भी सॉल्व करेंगे तो और बेटर वे में आपको चीजें समझ भी आएंगी। देखिए आप बात करते हैं एप्लीकेशन का कि प्रैक्टिकल सिचुएशंस में इस सिंपल इक्वेशन का क्या इक्वेशन, क्या सोल्यूशन है। जैसे मान लीजिए कोई बोलता है कि जैसे मोहित की जो एज है वो उसके फादर की एज की क्या है, ट्वाइस है, या मोहित के फादर की जो एज है वो मोहित के एज की ट्वाइस है, और मोहित की एज अगर 10 है तो फादर की एज क्या होगी, या मोहित की जो एज है उसके फादर की एज की थ्राइस है, तो थ्राइस का मतलब क्या है, 3x, और तो फादर की एज क्या होगी उसकी, यानी कि मोहित की जो भी एज होगी उसकी 3 गुनी होगी, यानी कि अगर हम 3 × 10 रख दें तो क्या हो जाएगा, ये 30 हो जाएगा। तो इस तरीके से प्रैक्टिकल सिचुएशंस में हम सिंपल इक्वेशन के क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। सो I hope कि ये जो कॉन्सेप्ट के वीडियो लेक्चर्स हैं वो आपको समझ आए होंगे अच्छी तरीके से। अगर आपको लगता है कि फिर भी कोई डाउट है तो आप इस नंबर पे हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। इसके अलावा आप हमें व्हाट्सएप भी कर सकते हैं, अपने डाउट्स, अपने सेशन, अपने डाउट भी आप इस नंबर पे हमें व्हाट्सएप कर सकते हैं। सो I hope कि चीज़ें आपको बहुत अच्छी तरीके से समझ आई होगी। So thank you so much and thanks for giving your precious time at the last. God bless you. Thank you so much.